C I E T N C E R T presents.
Trilingual Dictionary of History for Schools. इतिहास विद्यालयों के लिए त्रिभाषी शब्दकोश।
तारीख की लुगत स्कूलों के लिए सहल आसानी।
Letter R. Index, word and page number. Radicals.
Page 105.
Rajasuya.
Page 105.
Realism, Realists.
Page 105.
Red Shirts.
Page 106.
Reign of Terror.
Page 106.
Reserved Forest.
Page 107.
Resident Residency.
Page 107.
Revolt.
Page 107.
Revolution.
Page 108.
Revolutionary Nationalism. Revolutionary Nationalists.
Page 108.
Romanticism.
Page 109.
Rule of Law.
Page 109.
Rule of Primogeniture.
Page 110.
Rayat, Raiyat, Rayat.
Page 110.
Ryotwari System.
Page 110.
Now let's move to the Dictionary of History.
Page 105.
Radicals. The term refers to that group of leaders of the Indian National Congress who increasingly expressed dissatisfaction with the methods of political agitation adopted by the moderates. The ideology and programs of radicals were considerably strengthened following the partition of Bengal, that is 1905. They advocated the transformation of older methods of agitation like petition into a broad-based mass movement using the methods of Swadeshi, boycott, non-cooperation and passive resistance. The best known leaders associated with this group were Bal Gangadhar Tilak, Bipin Chandra Pal, Aurobindo Ghosh and Lala Lajpat Rai. Some important newspapers and journals that promoted this ideology were the Vande Mataram, Kesari and the Maratha.
आमूल परिवर्तनवादी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उन नेताओं के समूह को आमूल परिवर्तनवादी कहा जाता है, जो मध्यम मार्गी नेताओं के राजनीतिक आंदोलन के तरीकों के प्रति अधिकाधिक असंतोष प्रकट कर रहे थे। बंगाल विभाजन, अर्थात 1905 के बाद आमूल परिवर्तनवादी विचारधारा और कार्यक्रमों में पर्याप्त दृढ़ता आ गई। उन्होंने आंदोलन के अनुनय विनय जैसे पुराने तरीकों को छोड़ने और उनके बदले स्वदेशी अपनाने और विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करने, असहयोग और सत्याग्रह जैसे अन्य तरीके अपनाने की वकालत की। इस समूह से जुड़े सबसे प्रसिद्ध नेता थे बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्रपाल, अरबिंदो घोष और लाला लाजपत राय। जिन महत्वपूर्ण पत्र पत्रिकाओं ने इस विचारधारा का प्रचार किया, वे वंदे मातरम, केसरी और मराठा थे।
इंतहा पसंद। इस इस्तिलाह से मुराद इंडियन नेशनल कांग्रेस के वो रहनुमा हैं, जिन्होंने एतदाल पसंदों के सियासी तरीक़ा एहतजाज से बेइत्मीनानी का इजहार किया। तक़सीम बंगाल 1950 के नतीजे में इंतहा पसंदाना नज़रियात और मंसूबों को काफ़ी तक़वियत हासिल हुई। उन्होंने कदीम तरीका हाय एहतजाज यानी अर्ज़ दाशत को एक वसी तौर अवामी तहरीक में बदलने की वकालत की, जिसके लिए स्वदेशी बायकॉट, अदम तआवुन और मिस्बत मज़ाहमत को अपनाया गया था। इस जमात से वाबस्ता मारूफ रहनुमाओं में बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल, औरबिंदो घोष और लाला लाजपत राय थे। बाज़ ज़रूरी अखबारात और रसाइल जिनसे इंतहा पसंदाना नज़रिए को फ़रोग़ मिला, वो वंदे मातरम, केसरी और मराठा थे।
Rajasuya The term denotes a sacrifice described in the later Vedic texts, circa 1000 to 600 BCE, was performed by a Kshatriya who wanted to be proclaimed as king. It contained several events that lasted well over a year, including a number of fertility rites, a ritual cattle raid in which the Rajan raided the cattle of his kinsmen, and a game of dice in which he was expected to be victorious. Yudhishthira's Rajasuya is described in detail in the epic Mahabharata. Many Chola kings also performed this sacrifice. Rajasuya परवर्ती वैदिक ग्रंथों अर्थात 1000 से 600 ईसा पूर्व में वर्णित ये यज्ञ एक ऐसे क्षत्रिय द्वारा संपन्न किया जाता था जो स्वयं को राजा घोषित करवाना चाहता था।
ये यज्ञ एक वर्ष से भी अधिक समय तक चलता था और उसमें कई औपचारिकताएँ संपन्न करनी पड़ती थीं, जैसे उर्वरता संबंधी अनेक क्रियाकर्म, पशुओं पर एक औपचारिक छापा, जिसमें राजा अपने संबंधी के पशुधन पर छापा डालता था, और द्यूत क्रीड़ा, अर्थात जुआ खेलना, जिसमें उसकी जीत की आशा की जाती थी। महाभारत महाकाव्य में युधिष्ठिर के Rajasuya यज्ञ का विस्तृत वर्णन किया गया है। कई चोल राजाओं ने भी ये यज्ञ संपन्न किया था।
Rajasuya. इस इस्तिलाह से मुराद एक कुर्बानी है, जिसका ज़िक्र माबाद वेद के मतून, यानी एक हज़ार ता छः सौ कब्ल मसीह में किया गया है, जिसे वो क्षत्रिय अंजाम देता था जो खुद को बादशाह साबित करना चाहता था। इसमें कई वाक़यात शामिल थे जो पूरे साल होते थे। इसमें जिनसी इख्तिलात, रिवायती मवेशी छापे, जिसमें राजा अपने रिश्तेदारों के जानवरों पर छापा मारता था, और पंसाबाजी, जिसमें बादशाह की फतेहयाब होने की तवक्को की जाती थी। युधिष्ठिर Rajasuya का तफसीली बयान रज़मिया महाभारत में किया गया है। बहुत से चोला हुक्मरानों ने भी इस कुर्बानी को अंजाम दिया।
Realism, Realists. In its day to day usage, the term refers to an appreciation of life and the world as they are. However, historically speaking, the term is associated with the particular artistic and literary movement which came to the fore during 17th, 18th centuries in Europe, making its initial appearance in France. Philosophically, this movement rested on the premise that things in the outside world existed independently of human perception. In literature particularly, realism gained currency as a reaction to the overemphasis which earlier Romanticism had granted to human emotion. In the domain of art, it found portrayal in a lifelike fashion devoid of any ornamentation. In visual arts, the introduction of photography in the late 19th and early 20th centuries further improved the strength of this movement. Painters like Caravaggio, that is Dutch, Jose de Ribera, that is Spanish, and Francisco de Zurbaran, that is French, and novelists such as Daniel Defoe and Henry Fielding, that is English, who adhered to the principles of realism, came to be known as realists. In India, Raja Ravi Varma's paintings can also be said to have followed the principles of realism, though the themes of his paintings were largely drawn from Indian mythology.
Page 106.
यथार्थवाद, यथार्थवादी। अपने दैनंदिन प्रयोग में इस शब्द का अर्थ है जीवन और विश्व को ठीक वैसा ही समझना जैसा कि वे हैं। किंतु ऐतिहासिक दृष्टि से देखा जाए तो ये शब्द एक खास कलात्मक और साहित्यिक आंदोलन से जुड़ा है, जो यूरोप में सत्रहवीं, अठारहवीं शताब्दियों में सामने आया और जो पहली बार फ्रांस में प्रकट हुआ। दार्शनिक दृष्टि से ये आंदोलन इस धारणा पर आधारित था कि बाह्य जगत में सभी चीज़ें मानवीय बोध से निरपेक्ष रहते हुए स्वतंत्र रूप से विद्यमान हैं। साहित्य के संदर्भ में विशेषकर यथार्थवाद का चलन पूर्व में स्वच्छंदतावाद के अंतर्गत मानवीय संवेगों को दिए गए अत्यधिक महत्व की प्रतिक्रिया के रूप में हुआ। कला क्षेत्र में यथार्थवाद के अंतर्गत जीवन का ऐसा सीधा सच्चा चित्रण किया गया, जो किसी प्रकार के अलंकरण से रहित हो। दृश्य कलाओं में 19वीं शताब्दी के अंतिम और 20वीं शताब्दी के आरंभिक दशकों में जब फोटोग्राफी का उदय हुआ तो उससे इस आंदोलन को और भी बल मिला। कैरेवेगियो अर्थात डच, जोस डी रिबेरा अर्थात स्पेनी और फ्रांसिस्को डी जुर्बरान अर्थात फ्रांसीसी जैसे चित्रकारों और डैनियल डिफो और हेनरी फील्डिंग अर्थात अंग्रेज़ जैसे उपन्यासकारों को, जो यथार्थवाद के सिद्धांत से जुड़े रहे, यथार्थवादी कहा जाने लगा। भारत में राजा रवि वर्मा की चित्रकारियों के बारे में भी कहा जा सकता है कि उन्होंने भी यथार्थवाद के सिद्धांत का पालन किया। हालाँकि उनकी चित्रकारियों के विषय अधिकतर भारतीय पौराणिक कथाओं से लिए गए थे।
हकीकत पसंदी, हकीकत पसंद। रोज़मर्रा इस्तेमाल होने वाली इस इस्तिलाह से मुराद ज़िंदगी और दुनिया को बाईना उनकी अपनी हालत में समझना है। ताहम तारीख़ी लिहाज से इस इस्तिलाह का ताल्लुक़ बिलख़ुसूस फ़ानी आबादी तहरीक से है, जो सत्रहवीं और अट्ठारहवीं सदी के दरमियान यूरोप में वजूद में आई, जिसका इब्तिदाई ज़हूर फ़्रांस में हुआ था। फ़लसफ़ियाना तौर पर इस तहरीक का इन्हिसार इस यकीन पर है कि इंसानी इदराक से बाहर चीज़ें अपना वजूद आज़ादाना तौर पर रखती हैं। खुसूसन अदब में हकीकत पसंदी के फ़रोग़ को रोमानियत के ज़रिए इंसानी जज्बात पर गैर मामूली तवज्जो देने का रद्द अमल कहा जा सकता है। फ़न के दायरे में इसने ज़िंदगी की खाके कशी इस तरह की, जैसे कि फ़ैशन बगैर किसी ज़ुबाइश के। उन्नीसवीं सदी के अवाखिर में और बीसवीं सदी के अवाइल में बसरी फ़नून में फ़ोटोग्राफ़ी की ईजाद ने इस तहरीक को मज़ीद तक़वियत पहुँचाई। कारावागियो, डच, होजे डे रिबिएरा स्पेनी, फ्रांसिस्को डी जुर्बरान फ्रांसीसी जैसे मुसव्विरों और डैनियल डिफो और हेनरी फील्डिंग अंग्रेज़ जैसे नॉवल निगार जो हकीकत पसंदी के उसूलों पर कायम रहे, उन्हें हकीकत पसंद कहा गया। हिंदुस्तान में राजा रॉय वर्मा की पेंटिंग के बारे में भी कहा जा सकता है कि इसमें हकीकत पसंदी के उसूलों पर अमल किया गया है। अगरचे इनकी पेंटिंग के मरकज़ी ख़यालात ज़्यादातर हिंदुस्तानी असातीर से माख़ूज़ हैं।
Red shirts. This is an expression which acquired historical significance in 19th century Europe when a military adventurer by name Giuseppe Garibaldi set out in 1860 on an expedition to unify Italy with a thousand volunteers whose numbers grew to about 30,000 through the course of his campaign. In India, the same expression came to be used for volunteers who, led by Khan Abdul Ghaffar Khan, fought against the British in the Northwest Frontier Province, although in a non-violent movement. Formed in 1929, they were also known as Khudai Khidmatgars or Servants of God. Red Shirts अर्थात लाल कुर्ती। इस अभिव्यक्ति को 19वीं शताब्दी के यूरोप में उस समय ऐतिहासिक महत्व मिला जब गियोसिपी गैरिबाल्डी नामक सैन्य साहसिक 1860 में अपने 1000 स्वयंसेवकों के साथ, जिनकी संख्या उसके अभियान के दौरान बढ़कर तीस हज़ार के आसपास हो गई थी, इटली का एकीकरण करने के लिए अपने अभियान पर निकला था। भारत में इसी अभिव्यक्ति का प्रयोग उन स्वयंसेवकों के लिए किया जाने लगा जो खान अब्दुल गफ्फार खान के नेतृत्व में पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत में अंग्रेज़ों के विरुद्ध लड़े थे। हालाँकि उनका आंदोलन अहिंसक किस्म का था। उन्नीस सौ उनतीस में बने इस संगठन के कार्यकर्ताओं को खुदाई खिदमतगार भी कहा जाता था।
सुर्ख कमीज़। इस इजहार को 19वीं सदी के यूरोप में तारीख़ी अहमियत उस वक्त हासिल हुई जब 1860 में ग्वेसेप गैरीबाल्डी जैसे मुहिम जो फ़ौजियों ने एक हज़ार रज़ाकारों के साथ इटली के इत्तेहाद के लिए तैयार हुए और उस दौरान मुहिम में तकरीबन तीस हज़ार लोग शामिल हो गए थे। हिंदुस्तान में इस इजहार का इस्तेमाल उन रज़ाकारों के लिए किया गया जिनकी क़यादत खान अब्दुल गफ़्फ़ार ने शुमाल मगरबी सरहदी सूबे में बरतानिया के ख़िलाफ़ की थी। ताहम ये अदम तशद्दुद की तहरीक थी। उन्नीस सौ उनतीस में तश्कील पाने वाली तंजीम के अरकान खुदाई खिदमतगार भी जाने जाते थे।
Reign of Terror. The expression refers to the short period of 11 months, beginning with September 1793, when the French Revolution witnessed unprecedented domestic violence and political executions. Led by Maximilien Robespierre, the Committee of Public Safety constituted by the National Convention to safeguard the Republic from foreign enemies and domestic saboteurs adapted measures that resulted in large-scale imprisonment on slightest suspicion and speedy trial. As a result, as many as 20,000 people were executed, though some estimates put this figure to as high as 40,000 in France as a whole. The victims of this reign of terror were not only aristocrats, but included many more peasants and laborers too. Finally, with the arrest and execution of Robespierre, this brief but horrendous period came to an end on July 27, 1794. In a reversal of fortune, a hundred collaborators of Robespierre were also guillotined over the next two days. आतंक का राज। इस शब्द का प्रयोग सितंबर सत्रह सौ तिरानवे में शुरू हुए 11 महीने की उस छोटी सी अवधि के संदर्भ में किया जाता है, जब फ्रांसीसी क्रांति में अभूतपूर्व घरेलू हिंसा और राजनीतिक हत्याओं का दौर चला। गणराज्य को विदेशी शत्रुओं और घरेलू विध्वंसकों से बचाने के लिए नेशनल कन्वेंशन द्वारा मैक्समिलियन रॉबेस्पियरे के नेतृत्व में कमेटी ऑफ पब्लिक सेफ्टी ने ऐसे उपाय अपनाए जिसके परिणाम स्वरूप जरा सा भी अंदेशा होने पर तुरंत मुकदमा चलाया जाता था और कारावास की सजा दी जाती थी। इसके परिणाम स्वरूप बीस हजार लोगों को मौत के घाट उतार दिया गया। हालाँकि कुछ अनुमानों के अनुसार मारे जाने वाले लोगों की संख्या समस्त फ्रांस में कुल मिलाकर चालीस हजार तक बताई जाती है। इस आतंकी शासन के शिकार अभिजात वर्ग के लोग ही नहीं थे, बल्कि उनमें किसानों तथा मजदूरों की संख्या उनसे भी अधिक थी। अंततः रॉबेस्पियरे की गिरफ्तारी और फांसी के बाद ये भयानक दौर 27 जुलाई सत्रह सौ चौरानवे को समाप्त हो गया और भाग्य के बदलाव के साथ ही रॉबेस्पियरे के सैकड़ों सहयोगियों को भी अगले दो दिनों में मौत के घाट उतार दिया गया।
पेज 107। दहशत का दौर। इस इजहार से मुराद 11 महीने की एक मुख्तसर मुद्दत है, जिसका आगाज़ सितंबर सत्रह सौ तिरानवे में उस वक्त हुआ जब इनकलाब फ्रांस में बेपनाह दाखिली तशद्दुद और सियासी हरीफों के कत्ल का दौर दौरा था।
गैर मुल्की दुश्मनों और मुल्की तखरीब कारों से हिफाजत की गर्ज से मैक्सिमिलियन रोबिस्पेयर की क़यादत में कौमी मजलिस की तश्कील करदा कमेटी ऑफ पब्लिक सेफ्टी ने मौजूं इक़दामात किए, जिसके नतीजे में मामूली शक की बुनियाद पर बहुत से लोगों को कैद और फौरी समाअत के लिए भेज दिया जाता था। नतीजतन बीस हज़ार से ज़ायद और एक अंदाजे के मुताबिक फ्रांस में कुल चालीस हज़ार लोगों को फांसी दी गई। खौफ व हिरास के इस दौर में ना सिर्फ अशरफिया बल्कि बहुत से किसान और मज़दूर भी उसकी जद में आ गए। बिल आखिर रॉबिस्पियर की गिरफ्तारी और उसको फांसी के बाद ये तबाहकुन दौर 27 जुलाई सत्रह सौ चौरानवे को ख़त्म हो गया और किस्मत की करवट ने अगले दो दिन में रॉबिस्पियर के सैकड़ों साथियों का सर कलम करा दिया।
Reserved forest. The term refers to those natural forests which were sought to be protected from wanton use or exploitation or movement by people under the Forest Act that was enacted in 1878 by the British Indian government. Under this act, forests were divided into three categories reserved, protected, and village forests. The best among these forests were designated as the reserved forests. आरक्षित वन इस शब्द का तात्पर्य उन प्राकृतिक वनों से है जो लोगों द्वारा किए जाने वाले अनियंत्रित शोषण, दोहन या आवागमन से उन्हें बचाने के लिए ब्रिटिश भारतीय सरकार द्वारा 1878 में अधिनियमित अर्थात बनाए गए वन अधिनियम के अंतर्गत आरक्षित घोषित किए गए थे। इस अधिनियम के अंतर्गत वनों को तीन श्रेणियों में विभाजित किया गया था, आरक्षित वन, संरक्षित वन और ग्राम वन। इनमें से सर्वोत्तम वनों को आरक्षित वनों की श्रेणी में रखा गया था।
महफूज जंगल। इस इस्तिलाह से मुराद वो कुदरती जंगलात हैं जिन्हें लोगों के बेजा इस्तेमाल या इस्तेहसाल या लोगों की आमदोरफ्त से बचाने की गर्ज से बरतानवी हुकूमत हिंद ने 1878 में फॉरेस्ट एक्ट बनाया था। इस एक्ट के तहत जंगलात को तीन किस्मों में तकसीम किया गया था, महफूज, मखसूस और देही जंगलात। उनमें से सबसे ज़्यादा बेहतर महफूज जंगलात थे।
Resident, Residency. During the colonial period, the term stood for a representative of the English East India Company who was stationed in the capital of an Indian state that acceded to the subsidiary alliance. The first such Indian state where a British resident was stationed under this system was Awadh. Subsequently, this arrangement was adopted in all other cases.
It was through the agency of the resident, which came to be known as the Residency, that the English East India Company, and after the transfer of power in 1858, the British India government brought the whole of India under their effective control. See also Subsidiary Alliance. Resident, Residency. औपनिवेशिक काल में ये शब्द English ईस्ट इंडिया कंपनी के ऐसे प्रतिनिधि का सूचक था, जो सहायक संधि की शर्तों को मानने वाले किसी भारतीय राज्य की राजधानी में तैनात किया गया था। ऐसा पहला भारतीय राज्य जहाँ इस व्यवस्था के अंतर्गत ब्रिटिश रेजिडेंट रखा गया, अवध था। आगे चलकर ये व्यवस्था अन्य राज्यों में भी कर दी गई थी। इस व्यवस्था के माध्यम से ही, जिसे Residency कहा जाता था, पहले English ईस्ट इंडिया कंपनी ने और अठारह में सत्ता के अंतरण के बाद ब्रिटिश भारत की सरकार ने समस्त भारत को अपने प्रभावी नियंत्रण के अधीन कर लिया। सहायक संधि भी देखें।
रेजिडेंट, Residency. नौ आबादियाती दौर में इस इस्तिलाह से मुराद English ईस्ट इंडिया कंपनी का नुमाइंदा है, जिसे उस हिंदुस्तानी रियासत के दारुल हुकूमत में मुकर्रर किया गया था, जो अहद मुआविनत से तजावुज़ कर गई थी। इस तरह की पहली हिंदुस्तानी रिवायत, जहाँ बरतानवी रेजिडेंट यानी बरतानवी हुकूमत का नुमाइंदा मुकर्रर किया गया था, वो अवध थी। बाद में उस तरीके को दीगर तमाम सूबों में भी अपनाया गया था। रेजिडेंट की एजेंसी मारूफ बा Residency के ज़रिए ही मुमकिन हुआ कि English ईस्ट इंडिया कंपनी और अठारह में तबादलाए इख्तियार के बाद बरतानवी हुकूमत हिंद ने पूरे हिंदुस्तान को मुअस्सर तौर पर अपने ज़ेर तसल्लुत कर लिया। मज़ीद देखें अहद मुआविनत।
Revolt. Generally, the term signifies an uprising or protest against an existing authority or state at a particular time. Historically, such revolts have often been violent. Throughout India's history, disgruntled individuals and groups have risen in revolt against perceived injustices perpetrated by the authoritarian rulers and their dispensations. During the colonial period, different peasant and tribal groups across India had often taken recourse to revolting against the unjust laws and policies imposed by the British government to the detriment of their traditional rights and well-being. In 1857, a revolt on a far larger scale had also taken place, shaking the very roots of the British power in India. Vidroh.
आमतौर पर इस शब्द का तात्पर्य एक ऐसे उपद्रव या विरोध से है जो एक समय विशेष पर किसी मौजूदा सत्ता या राज्य के विरुद्ध किया जाता है। ऐतिहासिक दृष्टि से देखा जाए तो ऐसे विद्रोह अक्सर हिंसक किस्म के रहे हैं। भारत के इतिहास में ऐसे विद्रोह निरंकुश शासकों और उनके अधीनस्थ अधिकरणों द्वारा किए गए प्रत्यक्ष अन्यायों के विरुद्ध असंतुष्ट तथा पीड़ित व्यक्तियों तथा समूहों द्वारा किए जाते रहे हैं। औपनिवेशिक काल में भी भारत भर में अनेक कृषक और जनजातीय समूहों ने उनके परंपरागत अधिकारों और हितों पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाले ब्रिटिश सरकार के कानून कायदों तथा उनकी अन्यायपूर्ण रीति नीतियों का मुकाबला करने के लिए विद्रोह का ही सहारा लिया था। अठारह में भी एक बहुत बड़े पैमाने पर विद्रोह हुआ, जिसने भारत में ब्रिटिश सत्ता की जड़ों को ही हिला दिया।
पेज 108 बगावत। आमतौर पर यह इस्तिलाह बरसर इक़्तिदार हुकूमत के ख़िलाफ़ ख़ास वक्त में उठाने वाली या एहतजाज को बयान करती है। तारीख़ी लिहाज से देखा जाए तो इस नौ की बगावतें अक्सर पुरतशद्दुद होती हैं। हिंदुस्तान की तारीख़ में मुतलक़ुल इनान हुक्मरानों और उनके जानशीनों की तरफ से होने वाली नाइंसाफ़ियों को महसूस करने के बाद गैर मुतमईन अफराद और जमातों ने उनके ख़िलाफ़ बगावतें की हैं। नौ आबादियाती दौर में पूरे हिंदुस्तान में बरतानवी हुकूमत की तरफ से आयद करदा गैर मुनसिफाना कवानीन और पॉलिसियों के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ़ किसानों और कबीलों ने अपने रिवायती हुकूक और फ़लाह के लिए अक्सर व बेशतर बगावत की तरफ इकदाम किए। अट्ठारह सौ सत्तावन में बड़े पैमाने पर होने वाली बगावत ने हिंदुस्तान में बरतानवी ताकत की मजबूत जड़ों को हिला दिया।
Revolution. In political philosophy, the term originally referred to the process of cyclical change in forms of government. However, in historical context, the term generally refers to an overall and radical change in a given political, economic, or social order, or in the entire system as a whole. In world history, the best examples of such radical change taking place in the existing orders in countries have been the French Revolution, the Russian Revolution, and the Cultural Revolution in China has taken place in social and economic contexts because of dramatic changes taking place in systems of production and technological innovations. The instance of Industrial Revolution, which first took place in Great Britain and subsequently spread to other parts of the world in modern times, is one such example.
क्रांति। राजनीतिक दर्शन में ये शब्द मूलतः सरकार के स्वरूपों में बार बार होने वाले परिवर्तनों की प्रक्रिया का सूचक था। किंतु ऐतिहासिक संदर्भ में इस शब्द का तात्पर्य आमतौर पर एक ऐसे समग्र तथा आमूल परिवर्तन से है जो किसी राजनीतिक, आर्थिक या सामाजिक व्यवस्था में अथवा कुल मिलाकर समस्त प्रणाली में होता है। विश्व के इतिहास में अनेक देशों में वहाँ की तत्कालीन व्यवस्था में ऐसे अनेक आमूल परिवर्तन हुए हैं, जिनके सर्वोत्तम उदाहरण हैं फ्रांसीसी क्रांति, रूसी क्रांति और चीन की सांस्कृतिक क्रांति, जो उत्पादन की प्रणालियों में नाटकीय रूप से परिवर्तन किए जाने और प्रौद्योगिकीय नवाचारों के कारण वहाँ के सामाजिक तथा सांस्कृतिक संदर्भों में हुई थी। आधुनिक काल में सर्वप्रथम ग्रेट ब्रिटेन में और तदुपरांत विश्व के अन्य भागों में हुई औद्योगिक क्रांति भी ऐसा ही एक उदाहरण है।
इनकलाब। सियासी फ़लसफ़े में असलन इस इस्तिलाह से मुराद हुकूमत की हैयत में पेदर पे होने वाली तब्दीली से वाबस्ता एक अमल है। ताहम तारीख़ी सियाक में इस इस्तिलाह का इतलाक़ आम तौर पर सियासी, मुआशी या समाजी ढांचे के मजमूई तौर पर पूरे निज़ाम में मुकम्मल और बुनियादी तब्दीली पर होता है। आलमी तारीख़ में इसकी बेहतरीन मिसाल मुख्तलिफ़ ममालिक के मौजूदा ढांचे में होने वाली बुनियादी तब्दीलियाँ हैं। मसलन इनकलाब फ़्रांस, इनकलाब रूस और चीन का सकाफ़ती इनकलाब है, जो कि पैदावारी निज़ाम में होने वाली गैर मामूली तब्दीलियों और तकनीकी इख्तियारात की वजह से वहाँ के समाजी और मआशी सियाक में रूनुमा हुआ था। जदीद दौर में इसकी एक मिसाल सनती इनकलाब है, जो सबसे पहले बरतानिया में आया और बाद में दुनिया के दूसरे हिस्सों में फैला।
Revolutionary nationalism, revolutionary nationalists. The expression refers to that stream of India's nationalist movement that believed in the freedom of the motherland through revolutionary means, as distinct from the moderates and the extremists' methods of gaining political reforms and self-government, respectively, through constitutional and agitational means. Revolutionaries like the Chapekar brothers, that is Damodar and Balakrishna of Pune, Shyamaji Krishna Varma, V.D. Savarkar, Madan Lal Dhingra, Barindra Kumar Ghosh, Prafulla Chaki, Lala Hardayal, Bhagat Singh, Sukhdev, Chandrasekhar Azad, Rajguru, Subhash Chandra Bose, etc., who professed and adhered to such means, came to be known as revolutionary nationalists. Many of these nationalists were inspired by contemporary ideologies and movements taking place in countries like Ireland at that time.
With a belief that Western imperialism could only be defeated by employing the Western methods of violence, these revolutionaries formed secret societies, took to arms training, propagated the rationale of their actions through pamphlets, and resorted to assassination of high officials considered to be responsible for unjust and oppressive administrative actions. क्रांतिकारी राष्ट्रवाद, क्रांतिकारी राष्ट्रवादी। इस अभिव्यक्ति का तात्पर्य भारत के राष्ट्रवादी आंदोलन की उस जनधारा से है जो क्रांतिकारी तरीकों से स्वतंत्रता प्राप्त करने में विश्वास रखते थे। इसके विपरीत नरम दलीय तथा गरम दलीय कहलाने वाले आंदोलनकारी क्रमशः संवैधानिक तथा आंदोलनात्मक तरीकों से राजनीतिक सुधार तथा स्वशासन प्राप्त करना चाहते थे। पूना के चापेकर बंधु अर्थात दामोदर और बालकृष्ण, श्यामजी कृष्ण वर्मा, V D Savarkar, Madanlal Dhingra, Barindra Kumar Ghosh, Prafulla Chaki, Lala Hardayal, Bhagat Singh, Sukhdev, Chandrashekhar Azad, Rajguru, Subhash Chandra Bose जैसे क्रांतिकारी जो इन तरीकों में विश्वास करते और उन्हें अपनाते थे, वे क्रांतिकारी राष्ट्रवादी कहलाए। इनमें से बहुत से राष्ट्रवादी उन विचारधाराओं तथा आंदोलनों से प्रेरित थे जो उस समय आयरलैंड जैसे देशों में चल रहे थे। उनका विश्वास था कि पाश्चात्य साम्राज्यवाद को पाश्चात्य हिंसात्मक तरीके अपनाकर ही हराया जा सकता है। इन क्रांतिकारियों ने गुप्त संस्थाएँ स्थापित की, शस्त्र प्रशिक्षण की व्यवस्था की, छोटी-छोटी पुस्तिकाओं के जरिए अपनी कार्रवाइयों के तर्काधार का प्रचार किया और उन उच्च अधिकारियों की हत्या करना शुरू कर दिया जो अन्यायपूर्ण और अत्याचारी प्रशासनिक कार्यों के लिए जिम्मेदार समझे जाते थे।
पेज 109। इनकलाबी कौम परस्ती, कौम परस्त। इस इजहार से मुराद हिंदुस्तानी कौमी तहरीक की एक लहर है जिसमें इनकलाबी तरीक़े से मादर वतन को आज़ाद कराने पर यकीन किया जाता था, जो एतदाल पसंदाना और इंतहा पसंदाना तारीक़ों से जुड़ा था। मज़कूरा दोनों तरीक़ों में सियासी असलाहत और अपनी हुकूमत के क़याम के लिए अली अल तरतीब आइनी और एहतजाजी तरीक़े अपनाए गए थे। इनकलाबियों में पूना के छापेकर बरादरान यानी दामोदर और बालकृष्ण, श्यामजी कृष्ण वर्मा, V D Savarkar, Madanlal Dhingra, Barindra Kumar Ghosh, Prafulla Chaki, Lala Hardayal, Bhagat Singh, Sukhdev, Chandrashekhar Azad, Rajguru, Subhash Chandra Bose वगैरह थे जिन्होंने ऐसे ज़राए और वसाइल को तस्लीम किया और उन पर जमे रहे।
यही लोग इनकलाबी कौम परस्ती के तौर पर मारूफ हुए। उनमें से बहुत से इनकलाबी कौम परस्त अपने हम असर नज़रियात और तहरीकों से मुतासिर थे, जो उस वक्त दीगर ममालिक में, मसलन आयरलैंड में रूनुमा हो रही थीं। इस इत्तिक़ाद के साथ कि पुरतशद्दुद मगरबी तारीख़ों के ज़रिए ही मगरबी साम्राज्यत को शिकस्त दी जा सकती थी। उन इनकलाबियों ने खुफिया तंजीमें बनाई, मसला तरबियत कराई, किताबचों के ज़रिए अपनी कार्रवाइयों के अकली जवाज़ के लिए तशहीर कराई और आला ओहदों पर फ़ाइज़ उन अफसरों को कत्ल किया जिन्हें वो नाइंसाफ़ी और जबराना इंतज़ामी कार्रवाइयों के लिए ज़िम्मेदार समझते थे।
Romanticism. The expression refers to an intellectual and cultural movement which developed in Europe as a reaction to the Enlightenment and its excessive emphasis on human reason and science. Beginning with the late 18th century, this movement saw its full flowering in the 19th century. In its wider effect, the movement inspired new types of poetry, art, music, and nationalist sentiment which focused on the beauties of nature, human emotion, folk culture, and a sense of shared heritage. The English poet James Thomson, Thomas Gray, and Thomas Percy provided the initial fillip to this movement. Subsequently, Johann Gottfried Herder became one of its foremost exponents in Germany. In general, these figures are referred to as the Romantics. स्वच्छंदतावाद इस शब्द का तात्पर्य एक ऐसे बौद्धिक तथा सांस्कृतिक आंदोलन से है जो यूरोप में नवजागरण और उसके द्वारा मानवीय तर्क तथा विज्ञान पर अत्यधिक बल दिए जाने की प्रतिक्रिया के रूप में विकसित हुआ था। 18वीं शताब्दी के अंतिम दशकों में शुरू हुआ ये आंदोलन 19वीं शताब्दी में पूर्ण रूप से पुष्पित हो गया। इस आंदोलन के व्यापक प्रभाव के फलस्वरूप नए प्रकार के काव्य, कला, संगीत तथा राष्ट्रवादी चिंतन को प्रेरणा मिली, जो प्रकृति के सौंदर्य, मानवीय संवेग, लोक संस्कृति और साझी विरासत के भाव पर केंद्रित थे। अंग्रेजी के कवि जेम्स थॉमसन, थॉमस ग्रे और थॉमस पर्सी ने इस आंदोलन को प्रारंभिक प्रोत्साहन दिया। तदुपरांत जर्मनी में जोहान गॉटफ्राइड हर्डर इस आंदोलन के एक अग्रणी प्रतिपादक बन गए। ऐसे महानुभावों को सामान्य रूप से स्वच्छंदतावादी कहा जाता है।
रूमानियत। इस इस्तिलाह से मुराद एक दानिशवराना और सकाफ़ती तहरीक है, जिसका इर्तिक़ा यूरोप में रोशन ख़याली और इंसानी अक़लियत और साइंस पर गैर मामूली ज़ोर डालने की वजह से रद्द अमल के तौर पर हुआ था।
अठारहवीं सदी के अवाखिर में शुरू होने वाली ये तहरीक उन्नीसवीं सदी में अपने उरूज पर पहुँची। इस तहरीक के दूररस असरात ने जदीद किस्म की शायरी, फ़न, मौसीकी और जज्बा कौमियत को मुतासिर किया, जिसने फ़ितरत की खूबसूरती, इंसानी जज्बा, अवामी सकाफ़त और मुश्तरका मीरास के तसव्वुर पर ज़ोर दिया। अंग्रेज़ शायरों जैसे जेम्स थॉमसन, थॉमस ग्रे और थॉमस पर्सी ने इस तहरीक को इब्तिदाई पंख अता किया। बाद में जोहन गॉटफ्राइड हर्डर जर्मनी में इसका सबसे नुमायाँ तर्जुमन बन गया। आमतौर पर ये अफराद रोमान पसंद के तौर पर जाने जाते हैं।
Rule of Law. Generally, this doctrine refers to a system where governance is carried out on the basis of well defined laws. In practical terms, it denotes that no individual is above the law and that the same set of laws are equally applicable to all. In India, this concept was brought into effective practice under the British rule. Before this, different dispensations ruled either on the basis of customs, traditions, or differentiated laws, or even by the principle of divine right, depending upon circumstances. कानून का शासन। सामान्य रूप से ये सिद्धांत एक ऐसी व्यवस्था का सूचक है जहाँ शासन सुपरिभाषित कानूनों के आधार पर चलाया जाता है। व्यावहारिक रूप में इसका ये अर्थ है कि कोई भी व्यक्ति कानून से ऊपर नहीं होता और सभी लोगों पर एक जैसे कानून लागू होते हैं। भारत में ब्रिटिश शासन के अंतर्गत इस संकल्पना का प्रभावी रूप से पालन किया गया। इससे पहले भिन्न भिन्न शासन व्यवस्थाएँ तत्कालीन परिस्थितियों को देखते हुए रूढ़ियों, परंपराओं अथवा अलग अलग कानूनों के आधार पर यहाँ तक कि दैवी अधिकार के सिद्धांत पर भी चलती थीं।
कानून की हुकूमत। आमतौर पर इस उसूल से मुराद एक निज़ाम है जिसमें वाज़ेह तौर पर बयान शुदा कवानीन की बुनियाद पर हुक्मरानी को अमली जामा पहनाया जाता है। अमली तौर पर इस इस्तिलाह से उस बात की तरफ इशारा होता है कि कोई भी कानून से बालातर नहीं है और कानून सब पर यकसां तौर पर नाफिज होता है। हिंदुस्तान में इस तसव्वुर को मुअस्सिर तरीके पर बरतानवी दौरे हुकूमत में रूबा अमल लाया गया। इससे क़ब्ल मुख्तलिफ़ सियासी और मजहबी निज़ाम रसूम, रिवायत पर या फिर इम्तियाज़ी कवानीन या हालात के पेश नज़र खुदाई हक के उसूल की बुनियाद पर राइज थे। Page 110.
Rule of primogeniture.
It refers to a system where the eldest son is given preference of inheritance by rule, tradition, or practice. Whereas in ancient India there was a general tradition of the first-born male child succeeding his father to the throne. In medieval times, the Mughals followed the Timurid tradition of coparcenary inheritance. See also coparcenary inheritance. ज्येष्ठाधिकार का नियम ये अभिव्यक्ति उस प्रणाली की सूचक है जिसके अंतर्गत पिता की जायदाद पर कानून, परंपरा अथवा चयनित प्रथा के अनुसार सबसे बड़े पुत्र का पहला हक होता है। प्राचीन भारत में ये एक सामान्य परंपरा थी कि राजा का सबसे बड़ा पुत्र उसके राज सिंहासन का पहला हकदार होता था। किंतु मध्यकाल में मुगलों ने सहदायादी उत्तराधिकार की तैमूरी परंपरा का अनुसरण किया। सहदायादी उत्तराधिकार भी देखें।
कानून पहलौटी। इस इस्तिलाह से मुराद एक निज़ाम है जिसमें सबसे बड़े बेटे को कानूनन, रिवायतन या अमली तौर पर मीरास में तरजीह दी जाती थी। कदीम हिंदुस्तान में एक आम रिवायत थी कि पहला पैदा होने वाला लड़का अपने वालिद के तख्त का जानशीन होता था। लेकिन अहद वस्ता में मुग़लों ने तरका से मुताल्लिक़ तैमूरी रिवायत के ज़ाब्ते पहलौटी पर अमल किया। मज़ीद देखें मुश्तरका मिरास।
Rayat, Raiyat, Rayat. This is a general term used to indicate all strata of the peasantry in medieval India. The British subsequently adopted it while devising various revenue settlements. See also Rayatwari system, permanent settlement, Mahalwari, Patta. Raiyat ये एक सामान्य शब्द है जिसका प्रयोग मध्यकालीन भारत में सभी स्तरों के कृषक वर्ग के लिए किया जाता था। आगे चलकर ब्रिटिश सरकार ने राजस्व संबंधी विभिन्न बंदोबस्त करते समय इस शब्द को अपनाया था। रैयतवाड़ी बंदोबस्त, स्थायी बंदोबस्त, महालवाड़ी, पट्टा भी देखें।
रेयत। ये एक आम इस्तिलाह है जिसका इस्तेमाल अहद वस्ता के हिंदुस्तान में किसानों के हर तबके के लिए किया जाता था। बाद में बरतानिया ने उसे मुख्तलिफ़ लगानों के बंदोबस्त करते वक्त अपनाया था। मज़ीद देखें निज़ाम रैयतवाड़ी, मुस्तकिल बंदोबस्त, महलवाड़ी, पट्टा।
Rayatwari system. This system of land revenue assessment that had been introduced in the Madras and Bombay presidencies, respectively, by Thomas Munro and Mountstuart Elphinstone in the 19th century was known as the Rayatwari system. Under this system, the revenue was directly settled between the government and the Rayat. The average income from different types of soil was estimated, the revenue paying capacity of the Rayat was assessed, and a proportion of this was fixed as the share of the state.
The lands were surveyed every 30 years to reassess the revenue demands, which were revised upwards or downwards instead of being fixed permanently. The system not only established a direct relationship between the government and the Rayat, eliminating the intermediaries like the Zamindars or the Talukdars, but also made the latter the proprietors of the land, granting them the rights of lease, mortgage and sale. On the downside, the system also increased value of land, bringing in moneyed people like moneylenders and speculators to misappropriate land from the hands of the Rayat under the garb of non-payment of debts. This led to a change in the local agrarian social structure. Ryotwari बंदोबस्त ये भू राजस्व निर्धारण की एक प्रणाली थी जो मद्रास Residency में थॉमस मनरो और बम्बई Residency में माउंट स्टुअर्ट एल्फिंस्टन द्वारा 19वीं शताब्दी में लागू की गई थी। इस प्रणाली के अंतर्गत राजस्व का निर्धारण सीधे सरकार और Raiyat के बीच किया जाता था। इसके लिए पहले भिन्न भिन्न किस्म की जमीन से होने वाली आय का अनुमान लगाया जाता था और Raiyat की राजस्व अदा करने की क्षमता का आकलन किया जाता था और फिर उनके अनुपात को देखते हुए सरकार का हिस्सा तय किया जाता था। राजस्व की मांगों को पुनः निर्धारित करने के लिए हर तीस वर्ष के बाद जमीन का सर्वेक्षण किया जाता था और तदनुसार राजस्व मांग को स्थायी रूप से स्थिर करने की जगह उसे घटाया बढ़ाया जाता था। इस प्रणाली ने एक ओर जहाँ जमींदारों, ताल्लुकदारों जैसे बिचौलियों को खत्म करके सरकार और Raiyat के बीच सीधा संबंध स्थापित कर दिया, वहीं दूसरी ओर इससे Raiyat जमीन के मालिक बन गए और उन्हें अपनी जमीन को पट्टे पर देने, गिरवी रखने तथा बेचने के अधिकार मिल गए। लेकिन इस प्रणाली का एक दुर्भाग्यपूर्ण परिणाम ये भी हुआ कि इससे जमीन की कीमतें बढ़ गईं, जिससे साहूकार तथा सट्टेबाज जैसे धनवान लोग Raiyat द्वारा कर्जे का भुगतान नहीं किए जाने की आड़ में उनकी जमीनें हड़पने के लिए आगे आ गए। इससे स्थानीय कृषि संबंधी सामाजिक ढांचे में एक परिवर्तन आ गया।
निज़ाम रैयतवाड़ी मालगुजारी मुकर्रर करने का वो तरीक़ा जिसे मद्रास और मुंबई प्रेसिडेंसीज में बिला तरतीब थॉमस मुनरो और माउंट स्टुअर्ट एल्फिंस्टाइन के ज़रिए 19वीं सदी में नाफिज किया गया था, निज़ाम रैयतवाड़ी के नाम से जाना जाता था। इस निज़ाम के तहत मालगुजारी का तस्फिया बराह रास्त सरकार और रैयतवाड़ी के दरमियान होता था।
मुख्तलिफ़ किस्म की ज़मीनों पर होने वाली पैदावार की औसत आमदनी का तखमीना, Raiyat की इस्तिताअत अदायगी का अंदाज़ा और उसी के तनासुब से रियासत के हिस्से मुकर्रर किए जाते थे। मतलूबा मालगुजारी का अज़-सर नौ तखमीना लगाने के लिए हर तीस साल में ज़मीन का जायज़ा लिया जाता था, जिसको मुस्तकिल तौर पर मुतअय्यन करने के बजाय आगे या पीछे कर कर उस पर नज़रसानी की जाती थी। इस निज़ाम ने सलसी करने वाले मसलन ज़मींदारों या ताल्लुक़दारों को ख़त्म करके ना सिर्फ़ हुकूमत और Raiyat के दरमियान बराह रास्त ताल्लुकात कायम किए, बल्कि रैयतों को पट्टा, रहन और फ़रोख्त करने का इख्तियार देकर उन्हें ज़मीन का मालिक बना दिया जाता था। इस गिरावट के सबब इस निज़ाम ने पैसे वालों मसलन साहूकारों और तखमीना करने वालों में तहसील ज़मीन की अहमियत को बढ़ावा दिया कि वो कर्ज़ों की अदम अदायगी के बहाने रैयतों की ज़मीन ग़स्ब करें। इससे इलाक़ाई ज़राई समाज के ढांचे में तब्दीली आई।
Letter R of Trilingual Dictionary of History for Schools ends here. Read by Suchitra Gupta.
And Mohammad Saad.
Trilingual Dictionary. You were just listening to this presentation. Project Coordination Rajesh Nimesh. Subject Coordination Dr. Seema Shukla Ojha. Project Advice Dr. Bharti Kaushik. Technical Coordination Batilang Lyngdoh. Assistance in Production Meenakshi Kukreti. Framework Advice Ajit Horo. Production Coordination Vandana Arimardan. Produced and directed by Vimlesh Chaudhary. And this presentation is brought to you by CIET NCERT, New Delhi, India.